हेलो गाइज, आज जो मैं बताने वाला हूँ गाइज उससे आपका आँख खुले की खुली रह जाएगा और गाइज आप समझ नहीं पाओगे कि क्या बा, भाई बात कर रहा है। और गाइज बात जो मैं करता हूँ वो हकीकत में ही करता हूँ। और गाइज आज आप लोग जो है पूरा जो है इस वीडियो को देख करके जाए कि हैंक कौन करता है। हैंक किसी आम आदमी करता है या हैकर करता है या कोई और करता है। तो गाइज आज आप हमारे वीडियो को जो है एंड तक देख करके जाए और मैं पूरा जो है आप लोग को जो है ए टू जेड आज dream11 का कन्फ्यूजन जो है दूर करने वाला हूँ, जो कि गाइज पूरा वीडियो देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि कौन इसको हैक कर सकता है और हैक हो सकता है। गाइज मैं कंफर्म कह सकता हूँ कि हैक किया जा सकता है। ये एप्लीकेशन है और एप्लीकेशन को बहुत सारे हमारे इंडिया में जो है फ्रॉड है और जो कि हैंक कर लेता है गाइज और वो नंबर वन विन कर जाता है। और नंबर वन विन करने का जो कारण है गाइज वो हमेशा हैंगिंग होता है और हैंगिंग करके के ही जो है आप आप अगर नंबर वन पे आ रहे हैं तो आप पीछे हो जाओगे और कोई पीछे है वो नंबर वन पे हो जाएगा। आप ऐसा बहुत बार देखे होंगे बहुत सारे वीडियो, बहुत सारे मैच में। तो गाइज ऐसा क्यों होता है? ऐसा गाइज कर लेता है और किया जाता है, ठीक है गाइज। तो गाइज आज वीडियो जो है पूरा एंड तक देखें और गाइज आप लोग को जो है पूरा इन्फॉर्मेशन आज आप लोग को बताने वाला हूँ कि किस टाइप से जो है हैंगिंग किया जाता है। तो गाइज जैसे देखिए आपको कोई एक मैच का उदाहरण लेकर के बता रहा हूँ, कोई भी एक मैच ले लेता हूँ जिसमें मैं एक टीम लगा करके आप लोग को जो है बताने वाला हूँ गाइज। तो गाइज चलते हैं, जैसे मैं सी एच डब्ल्यू का बीच सी एच डब्ल्यू वाला जो मैच है एन बी डब्ल्यू के बीच, इसी के बारे में मैं आप लोग से बात कर लेता हूँ कि गाइज देखिए यहाँ पे जो है गाइज आप तो देखिए कॉन्स्टेंट लगाते हो, पैंतीस का लगाते हो, बहुत सारा कॉन्स्टेंट ऑफर आता है गाइज, आप लगाते हो। लेकिन गाइज आप नंबर वन पे आने से पहले आप पीछे हो जाते हो और कोई पीछे का बंदा आपको जो है आगे हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है और किस कारण से होता है? और गाइज हर एक बार नया नाम, नया नेम, नया आईडी से गाइज जो है नंबर वन विन कर जाता है। गाइज आप बहुत बार मैच खेले होंगे और बहुत बार ऐसा देखे होंगे, अगर देखे होंगे तो कमेंट ज़रूर करना।
ठीक है। और वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंट ज़रूर करना। तो गाइज देखिए यहाँ पे होता क्या है गाइज कि आप नंबर वन पे आ रहे हैं, उसके बाद से कोई आईडी आता है और वो नंबर वन कर जाता है। तो गाइज वहाँ पे हैकिंग होता है। और गाइज हैकिंग किस लिए किया जाता है, क्योंकि अगर आप देख ले, एक मान के चले कि गाइज पैंतीस का कॉन्स्टेट है और दो लाख रुपया मेगा कॉन्स्टेट है, तो गाइज ये दो लाख रुपया किसे नहीं चाहिए, ये सबको चाहिए दो लाख रुपया, ठीक है। और गाइज पैंतीस पैंतीस का जो लगाए हो वो किसका पैसा है, ये जनता का पैसा है, जो भाई खेल रहा है उसका पैसा है। और गाइज यहाँ पर जो है ये दो लाख रुपया जो अमाउंट प्राइज है गाइज वो किसको ज़रूरत है, वो जो भाई खेलता है उसको ज़रूरत है। लेकिन ऐसा नहीं होता है गाइज। और गाइज मैं आपको जो है बता रहा हूँ कि हैकिंग जो है, आप जैसे एक करोड़ वाले खेलते हो तो गाइज एक करोड़ किसे नहीं चाहिए, सबको चाहिए। तो गाइज आप देखे होंगे कि बहुत बार नंबर वन पे आते आते आप जो है पीछे हो जाते हैं और पीछे वाला जो है आगे हो जाता है गाइज। तो ऐसा हो सकता है गाइज, मैं बता रहा हूँ कि हैकिंग कर सकता है। और हैकिंग जो है गाइज कोई घर का आदमी करता है, कोई बाहर का नहीं करता है, ठीक है। तो गाइज आप यहाँ पे जो है dream eleven को भी हैंग किया जा सकता है, क्योंकि एक सॉफ्टवेयर का माध्यम से या जिसके माध्यम से। लेकिन गाइज लाइव मैच में भी इसमें जो है गाइज कुछ चेंज कर दिया जाता है, जो कि आप जो है नीचे हो जाते हो। और गाइज आप गाइज जिसके हाथ में हुनर है और जो हैंगर है गाइज, वो हैकर चाहेगा तो कुछ भी कर सकता है। तो गाइज यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि कौन कर सकता है, मैं यही आप लोग से पूछना चाहता हूँ। और कितना भाई इस टाइम कमेंट करके जवाब दे सकते हैं। और गाइज मैं बताता हूँ कि गाइज देखिए, एक मैं टीम ले लिया, ठीक है, मैं एक टीम ले लेता हूँ। और गाइज देखो टीम ले लिया। और गाइज आपको एक उदाहरण देता हूँ कि आप जैसे देखिए टीम इस टाइप के लगा दिए, ठीक है ना, पूरा प्लेयर बैटर। और गाइज अगर इसमें से दो डैमेज निकल गया तो आप चेंज कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। लेकिन कौन कर पाएगा उसके बारे में मैं बताऊंगा, और वीडियो एंड तक देखते रहे। कौन कर सकता है वो भी बताऊंगा और कौन किया तो गाइज पूरा आप जो है वीडियो एंड तक देखें। गाइज इसमें अगर दो चार खिलाड़ी फॉल्ट हो जाता है तो इसको चेंज कौन कर सकता है, यानी इस प्लेयर को ड्रॉप करके दूसरा प्लेयर को ले लेना और गाइज नंबर वन ला देना। गाइज वही कर सकता है जो dream11 को ऑपरेट करता है। जो गाइज dream11 का जो है ऑपरेटर होता है गाइज, क्या उसे ज़रूरत नहीं है एक करोड़ रुपया का? उसे भी ज़रूरत है गाइज। और गाइज यही होता है कि गाइज आप जो है नंबर वन विन पे जाने पहुंचने वाले रहते गाइज, तो वहाँ पे जो खिलाड़ी फ्लॉप किया तो गाइज उसको ड्रॉप करके वो खिलाड़ी को सेलेक्ट कर सकता है, क्योंकि आपका कॉलम बंद हो जाता है। dream11 operator का कॉलम नहीं बंद होता है गाइज। ये चीज़ आप जो है ध्यान दें कि dream11 जो ऑपरेटर होता है गाइज उसके पास तो सारा ऑपरेट है, सारा सॉफ्टवेयर है, तो गाइज वो चाहेगा तो कुछ भी कर सकता है लाइव मैच में गाइज। और गाइज आप जो है बहुत स्मार्ट हो, आप समझ गए होंगे कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो गाइज वही होता है जिसके पास पूरा सिस्टम हो गाइज, वो चाहेगा तो किसी को ड्रॉप कर सकता है और किसी को भी अपने टीम में ले सकता है। और गाइज हमारे और आपके बस का चीज़ नहीं है dream11 को हैक करना। और dream11 एक बेस्ट कंपनी है और जब भी कर सकता है गाइज तो उसका ऑपरेटर कर सकता है। ऐसे dream11 एक यूनिक है और गाइज इंडिया का नंबर वन ब्रांड है। और गाइज dream11 पर जैसे खेलते हैं गाइज उस टाइप से आप खेले और गाइज ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, क्योंकि मैं एक उदाहरण दिया हूँ कि अगर hack dream11 को हैक कर सकता है तो कौन कर सकता है, वो कर सकता है तो ऑपरेटर ही कर सकता है। लेकिन dream11 में कोई हैंगिंग नहीं कर पाएगा गाइज, एक मामूली सा आदमी इसको हैंग नहीं कर पाएगा, क्योंकि आपके पास इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। और गाइज जब भी करेगा तो ऑपरेटर के पास देखिए कॉलम बॉक्स हमारे बंद हो जाता है गाइज, वो उसके पास सारा ऑपरेट है, वो गाइज हर को पॉइंट देता है, उसको मालूम है कि कौन सा खिलाड़ी फ्लॉप हो रहा है, कौन सा खिलाड़ी को लेना है, कौन सा खिलाड़ी को हटा देना है। तो मामूली सी चीज़ है उसके लिए, वो चाहेंगे तो कुछ भी कर सकते हैं, आपको नंबर वन भी ला सकते हैं और आपको चाहेगा तो जीरो बटा जीरो पर भी ला सकता है। तो गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और गाइज ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और गाइज आज के लिए इतना ही था, ठीक है गाइज, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को जो है सब्सक्राइब करें, वीडियो को करें लाइक।